तो दोस्तों, आपने देखा होगा कई बार हमारा जीवन एक यश रहित रहता है। जीवन में यश, मान सम्मान की कमी रहती है। आप कुछ भी कर लो, आपके काम की कोई वैल्यू नहीं, चाहे वो परोपकार हो, चाहे आपकी एक सोशल वैल्यू हो, चाहे काम काज की अगर हिस्सों की बात करें जहाँ पर आपने कुछ भी काम किया पर उसकी कोई वैल्यू नहीं, कोई इम्पोर्टेंस नहीं, कहीं कोई क्रेडिट नहीं मिलता। यानी कि आप काम तो कर रहे हो पर उसका जब तक क्रेडिट ही ना मिले तो एक इंसान को खुशी कहाँ से मिलेगी। और जब इंसान को क्रेडिट नहीं मिलता, बार-बार एक तरह से वो असफल होता है क्रेडिट पाने के चक्कर में, तब टोटल आपके जो दिमागी लेवल पर इसके बुरे प्रभाव पड़ते हैं जो कि आपको कॉन्फिडेंस से गिरा देते हैं। यानी कि आपका कॉन्फिडेंस हमेशा आपके मन में ये रहेगा, कर लो यार, क्या पता क्या है, ऊपर वाले ने मेरे नसीब में यही लिखा है, मिलना तो कुछ है नहीं, चुपचाप करो। यानी कि जो भी काम आप करते हो उस समय, वो एक आपकी एक अंदर से जो इच्छा होती है वो मरी हुई होती है, और ऐसी दबी हुई मरी हुई इच्छा से किया गया काम भी आपको कभी संतुष्टि नहीं देता है, क्योंकि किसी के द्वारा बोले गए कुछ अच्छे लफ्ज़ जो आपके प्रोत्साहन में बोले गए हों, आपकी बड़ाई में बोले गए हों, जिसे कहते हैं क्रेडिट या फिर यश, वो आपको हमेशा कॉन्फिडेंस बढ़ाने का काम करते हैं। करियर की अगर हम बात करें, करियर यानी कि वर्क प्लेस की, अगर वर्क प्लेस पर भी आपको कोई क्रेडिट नहीं देता है, आपको कोई पूछता नहीं है, आपने कुछ भी काम किया उसकी कोई वैल्यू नहीं है, तब भी इस केस में क्या होता है कि आप देखते हो कि मैंने तो इतनी मेहनत की, पर जो गधे टाइप के लोग थे वो मेरे मेहनत का फ़ायदा उठा ले गए, यानी कि उनको वैल्यू मिल गई पर आप वहीं के वहीं। ये एक आपके करियर में आपकी ग्रोथ को रोकने का काम करता है, आप वहीं के वहीं अटके रह जाते हो। और जो नालायक टाइप के लोग होते हैं, जो कि लायक ही नहीं होते हैं उस प्रोग्रेस के, वो प्रोग्रेस हासिल करके आपके सिर पर बैठ जाते हैं। और अगर हम परिवार की बात करें तो परिवार में भी कई बार सोशल रिस्पेक्ट नहीं मिलती है। आप जिस एक रिस्पेक्ट की बात करते हैं कि आपको एक मान सम्मान मिले, देखिए इंसान जब चारों तरफ से ही मान सम्मान ना पाए तो उसका मनोबल किस हद तक टूट जाता है वो आप समझ सकते हैं। ऑफिस में जो प्रॉब्लम हुई सो हुई, घर आके भी सेम वही प्रॉब्लम है। घर आकर भी आपके ना ही आपकी वैल्यू है, ना ही आपके अपने लोगों में वैल्यू है। यानी कि ये टोटल ओवरऑल जो वैल्यू एक आपके घर के अलावा सोशल रिस्पेक्ट की बात करें, आपके सामाजिक जो रिश्ते होते हैं उनमें क्या आपकी रिस्पेक्ट है, वहाँ पर भी डाउन है, तब भी कोई फ़ायदा नहीं है। आप कहीं शादी ब्याह पार्टी वगैरह में जाते हैं तो वहाँ पर आपने कई लोग तो ऐसे देखे होंगे जिनको लोग बड़े इम्पोर्टेंस दे के मिलते हैं, पर आपसे वही एक टेस्टलेस सी बातें करते हैं, ना ही आपको कोई इम्पोर्टेंस देते हैं, ना ही आपकी कोई वैल्यू होती है। तो आप समझ सकते हैं कि, कि कहाँ तक ये आपके दिमागी लेवल पर ये चोट पहुँचाती हैं चीज़ें। तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ जो मुख्य रूप से उपाय हैं या फिर मुख्य रूप से प्रॉब्लम है, वो प्रॉब्लम है सूर्य से संबंधित। अब सूर्य आपको कई तरह से ऐसी कंडीशंस क्रिएट करता है जहां पर आपको यश, मान, सम्मान प्राप्त नहीं होता है। बहुत सी ऐसी कंडीशंस भी आ जाती हैं जहां पर इंसान के ऊपर झूठे लांछन, झूठे आरोप या फिर तोहमतें लगती हैं। पर सूर्य को अलग-अलग भावों के हिसाब से देखकर ये पता लगाया जा सकता है कि इंसान को सोशल रिस्पेक्ट कितनी मिलेगी, इंसान कॉन्फिडेंस कितना रहेगा, इंसान के अंदर एक आत्मबल कितना रहेगा, इंसान कैसे डिसीजन लेने वाला रहेगा। कई बार आपने देखा होगा कुछ लीडर्स ऐसे होते हैं, कुछ लोग ऐसे भी हुए जिन्होंने बहुत ही बोल्ड डिसीजंस लिए। अब आप हमेशा समझ लीजिए कि लाइफ एक ऐसी है जहाँ पर हमें कुछ रिस्क लेने पड़ते हैं। वहाँ पर बात आती है डिसीजंस की। आपके आत्म, जो आप स्वयं अपने लिए डिसीजंस लेते हो, अपने परिवार के लिए लेते हो, चाहे वो डिसीजंस आपको करियर सिलेक्शन के हों, चाहे वो डिसीजन आपको फाइनेंशियल सेविंग्स के हो, चाहे वो डिसीजंस आपको मकान ज़मीन कुछ लेने के हों, चाहे वो डिसीजन परिवार में कुछ वाद विवाद को सॉल्व करने के हों, हर जगह पर कॉन्फिडेंस काम आता है। और सबसे बड़ा कॉन्फिडेंस तो आपकी ड्राइविंग में काम आता है। अगर आपके अंदर कॉन्फिडेंस है तो आप जानते हो कि मैं इतनी जगह है मेरे लिए गाड़ी निकालने के लिए, तो मैं वहाँ से निकाल सकता हूँ, नहीं तो आप खड़े-खड़े हॉर्न ही बजाते रहोगे। आपके मन में यही डर रहेगा, पता नहीं यार गाड़ी कहीं लग ना जाए, कहीं स्क्रैच ना आ जाए, कहीं मेरी गाड़ी ख़राब ना हो जाए, या फिर इसकी मैं हेडलाइट ना तोड़ दूँ, तो ये भी डर रहता है। जो लोग घबराते हैं वो हमेशा रोड पे साइड की तरफ चलते हैं और दूसरे आने वाले गाड़ी वाले उसे और साइड और साइड और साइड दबाते जाते हैं। इसी तरीके से आप जीवन में दबते जाते हो, क्योंकि ये सिर्फ रोड नहीं, एक आपके जीवन का मार्ग है जहाँ पर आप अपनी ही एक लो कॉन्फिडेंस की वजह से दूसरों को अपने ऊपर हावी होने देते हो और ये हावीपना ही आपको हमेशा दबाता जाता है। तो ये सब चीज़ें कैसे डेवलप होती हैं? आपने कुछ बैक बेंचर्स देखे होंगे क्लास में बैठे हुए, कई बार तो वो बैक बेंचर्स बहुत अच्छी अच्छी जॉब पे चले जाते हैं, पर कुछ ऐसे स्टूडेंट्स भी होते हैं जिन्होंने बहुत अच्छी पढ़ाई करी, जी तोड़ मेहनत करी, अच्छे मार्क्स लेकर आते थे, पर आज के टाइम में घर पर खाली बैठे हुए हैं और कहीं पर चपरासी या फिर कुछ इस तरह की नौकरियां आती हैं तो उनमें फॉर्म भरते पाए जाते हैं। तो ये सब एक कॉन्फिडेंस की बात होती है, आपका सूर्य आपको कहाँ तक पहुँचा सकता है। और जब जिन लोगों की कुंडली में सूर्य कमज़ोर होता है, ऐसे लोगों की इम्यूनिटी तो वैसे ही डाउन रहती है, रोग प्रतिरोधक क्षमता बहुत कमज़ोर होते हैं। ज़रा ज़रा सा मौसम कुछ चेंज हुआ नहीं, लग गई खांसी ज़ुकाम, ज़रा सा कुछ हुआ नहीं, अरे नाक पोंछ रहे हैं। आजकल तो सर्दियां हैं, लोगों लोगों को देखिए बाइक पे जा रहे हैं या बाहर ठंड में निकले, उनकी नाक गीली हो चुकी होती है। और यहाँ पर बात आ जाती है बृहस्पति की।
क्यों? क्योंकि बार बार आपको कहा जाता है अपनी नाक को खुश्क रखिए, यानी कि ड्राई रखिए, क्योंकि जिसकी नाक से पानी आता है, जिसको टॉन्सिल, नज़रा, जुकाम ये रहता है, इनके बृहस्पति खराब होते हैं। और बृहस्पति, सूर्य, चंद्र, मंगल ये ऐसे ग्रह हैं जब तक ये स्ट्रेंथ में ना हो आपकी किस्मत काम नहीं करती है, क्योंकि अकेले बृहस्पति कुछ नहीं करते हैं। बृहस्पति के साथ जब इन ग्रहों का संबंध होता है, ये मूलभूत आपकी चीज़ें हैं, यानी कि मूलभूत चीज़ें रोटी, कपड़ा और मकान है, तो मूलभूत आपकी इन्हीं चीज़ों से जुड़ी हुई आपकी सब सुविधाओं को पूरा करने का काम बृहस्पति करते हैं। बृहस्पति सही हो गए तो आपने सब चीज़ों को एक तरीके से मेंटेन करना शुरू कर दिया। इसी तरीके से सूर्य को मेंटेन करना है। जिनका सूर्य कमज़ोर है, बहुत गुस्सा करते हैं, इनके अंदर ताप बहुत होता है, गर्मी बहुत होती है। गर्मी कैसे निकलती है? जरा जरा सी बात में झल्ला पड़ना, गुस्सेदार हो जाना, जरा सी कोई सामने वाले बात बोली नहीं, ले भैया अब गर्मी निकलनी शुरू हो गई, इसे कहते हैं गर्मी। किस जरा जरा सी बात पर फायरी आर्गूमेंट्स होनी शुरू हो जाती हैं, चाहे वो हस्बैंड वाइफ हों, चाहे आपके सोशल कनेक्शन के लोग हों, कोई भी उनके साथ फालतू में झड़ता झगड़ता है ऐसा व्यक्ति। खाना खाते हुए ऐसा व्यक्ति चिल्ला रहा है, गालियाँ दे रहा है, ये कर रहा है, उसको ये वो उल्टा सीधा बोल रहा है। कभी आपने सोचा है कि व्यक्ति को खाना खाते हुए कभी भी गुस्सा नहीं करना चाहिए, क्योंकि आप जो अन्न ले रहे हो उसी अन्न को आप अपने शरीर में अग्नि के रूप में प्रस्तुत कर रहे हो और ये शरीर पर कभी लगता नहीं है, आपकी हेल्थ को बिगाड़ता है। इससे बढ़िया तो आप भूखे ही रह लो। ऐसे घर में जो लोग हस्बैंड वाइफ अगर लड़ाई होती है तो कई बार तो हस्बैंड एक तरफ से बुड़बुड़ाता रहता है और खाना खाता रहता है, फ़ोन पर चिल्ला रहा है, कुछ कर रहा है। ऐसा मत करिए, ऐसा करने से आपका नुकसान हो रहा है। ये पेट भरना सब कुछ नहीं होता है। इसके बाद की प्रक्रियाएं जो प्रोसेस हैं वो बहुत सारे हैं। अगर आपने इस प्रोसेस को फायरी उसमें डाल दिया, लोगों को जो अल्सर होते हैं, पेट में गैस होती है, सब कुछ होता है, आप थोड़ा सा कंट्रोल करना शुरू करिए, शांति में बैठकर खाना शुरू करिए। आपको लगता है कि आप उस कमरे में बैठकर खाना खाते हो तो झगड़ा होता है, तो कहीं अकेले बैठकर खा लीजिए। घर में बहुत सी जगह है, कहीं भी बैठ के खा लीजिए। देखिए ये प्रक्रिया आप इस्तेमाल करना शुरू करिए, अपनाना शुरू करिए, आपको खुद से फ़र्क नज़र आएंगे, आपकी पॉजिटिविटी, आपकी हेल्थ, ओवरऑल चीज़ें करेक्ट होंगी। जिन लोगों को ब्लड प्रेशर की शिकायत होती है, इनके सूर्य खराब होते हैं और ऐसे लोगों को कई बार नमक खाने की भी आदत होती है। और जब इंसान जीवन में सूर्य की कमजोरियों से घिर चुका हो तब बात आती है सूर्य के उपाय की। अब सूर्य के उपाय कई तरीक़ों से किए जाते हैं, जैसे कि हमारे वेदों शास्त्रों में हमारे बुज़ुर्गों ने हमको बताए, पर हम फॉलो नहीं करते हैं। पहला उपाय होता है सूर्य को अर्घ देना। हम उपाय और भी हैं, मैं बताऊंगा, पर आपको इस अर्घ देने की एक जो टाइम ड्यूरेशन होती है उसको समझना चाहिए। आपने सूर्य को उगते हुए देखा होगा, तीन रंग जहाँ पर शामिल होते हैं।
सबसे पहला रंग कौन सा है? ताम्र, पीत और श्वेत, यानी कि तांबे का रंग, पीला रंग और श्वेत रंग। ये तीन रंगों की सूर्य की किरणें हमारे समय के अनुसार बदलती हैं। जब सुबह सुबह सूर्य उगता है तो ताम्र रंग होता है, यानी कि तांबे का कलर होता है, उसकी किरणें हल्की सी लालिमा लिए होती हैं। जैसे ही थोड़ा सा आगे बढ़ता है तब पीला पीला रंग हो जाता है, जो कि सूर्य की एक बढ़ती हुई फेस होती है। जैसे ही दोपहर होती है, धूप एकदम कटकटी सी एकदम वाइट कलर की हो जाती है, एकदम तेज रोशनी होती है, वो होती है श्वेत रंग। अब जो अर्घ देना है वो हमें देना है सुबह में, ताम्र के समय में, तांबे के लोटे में जल भर के थोड़ा सा मीठा डाल के भगवान सूर्य नारायण को आप अर्घ दिया करें, उनको जल चढ़ाया करें, तो देखिए कितना आपको धीरे धीरे सूर्य के दोष भी दूर होंगे। और जिन लोगों का सूर्य कहीं पर शनि, राहु या फिर कुछ इस तरह से पीड़ित हो जाता है, तब उनके अंदर एक सच्चाई मर भी जाती है और वो अपने रिवाज को फॉलो नहीं करते हैं। कई बार ढकोसला भी बोलते हैं इन अपने ही रीति रिवाजों को, और ये उनकी सबसे बड़ी भूल होती है। सबसे पहले अर्घ देना शुरू करना, अपने अंदर सच्चाई को लेकर आइए, अपने नियम को मेंटेन करना शुरू कर दीजिए। नियम क्या होते हैं? सुबह जल्दी उठना, आपको ये करना, ये करना, टाइम से करना, कोई डिले मत करना, किसी भी काम को आप टालो मत, अपने शरीर में आलस्य मत लाओ। ये नियम होते हैं, इनको आप अपनाइए। जितना नियम अपनाओगे शरीर को सही कर लोगे। शरीर सही होगा तो पॉजिटिव वाइब्स आएंगी, पॉजिटिव सोच उठेगी, पॉजिटिव एक्शंस लोगे। Positive action brings positive reactions. जो आप पॉजिटिव करोगे उसका रिवर्ट में पॉजिटिव ही मिलेगा। तभी कहा जाता है ना, अच्छा कर्म करो अच्छे फल मिलेंगे, गलत करोगे तो गलत ही मिलेगा ना। ये नेचर का रूल है।
लाल किताब की सभी सामग्री अब आप मेरी WhatsApp Catalog पर आसानी से देख सकते हैं और आप अपने एड्रेस पर मंगवा भी सकते हैं।
आपके घर के आसपास कहीं पर बंदर हैं तो बंदरों को गुड़ चना देते रहिए, ये भी आपके लिए बहुत बढ़िया है। बंदर नहीं है तो जैसे कि बंदर मैं आपको दिखाता हूँ, इस तरह से पीतल का लाल बंदर आप अपने घर में पूर्व दिशा की तरफ रखिए। अब इस बंदर को रखने के पीछे भी काफ़ी लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। देखिए पूर्व दिशा में रखेंगे तो इसका मुंह पश्चिम की ओर ही जाएगा, पूर्व दीवार की तरफ आपको रखना है। इस तरह से आप रख दीजिए। पीतल का बंदर है, पीतल के बंदर में बृहस्पति की मदद आ जाती है और ये बंदर मैं आपको दिखा रहा हूँ, इस तरीके से ये बंदर होगा और काफ़ी अच्छे रिजल्ट आपके सूर्य के ये बना देता है। और साथ ही साथ अगर आपके यहाँ नदी नहर है तो 43 डेज़ लगातार कॉपर का कॉइन, तांबे का सिक्का आप संडे से शुरू करके जल प्रवाह जरूर कर दें एक बार सूर्य के अच्छे असर लेने के लिए। अगर मान लीजिए सूर्य आपके 10वें घर में है, 11वें घर में है, तब इस केस में आप सूर्य अगर 10वें घर में है तो तांबे का छेद वाला पैसा जल प्रवाह करिए। अगर मान लीजिए सूर्य आठवें आठवें घर में है तब आप नॉर्मल कॉइन जो होता है सिक्का, इसको जल प्रवाह कर दीजिए। 11वें घर में है तो नॉनवेज वगैरह से परहेज करिए, क्योंकि यहाँ जहाँ शनि का संबंध आ जाता है 8वें, 10वें, 11वें, यहाँ पर शनि का संबंध आ जाता है, तो ये एक तरीके से ग्रहण का सूर्य होता है।
कुंडली में हमेशा यही नहीं होता कि सूर्य राहु सूर्य केतु ग्रहण हो गया। जब कहीं गलत भाव में चला गया, शनि के साथ संबंध बना लिया, राहु के साथ बना लिया, तब भी ग्रहण माना जाता है। और जिसकी बीपी की प्रॉब्लम बढ़ती जा रही है, सेंधा नमक का सेवन करिए। नॉर्मल अपने खाने में एक्स्ट्रा मत डालिए, जितना हो सके लिमिट में सेंधा नमक शुरू करिए। और इम्यूनिटी डाउन हो रही है तो उसके लिए वाइट कलर की मिर्ची होती है, दखनी मिर्ची जिसे कहा जाता है, वाइट मिर्ची, दखनी मिर्ची, दखनी मिर्ची। तो वाइट मिर्ची आप ये देख सकते हैं, इसे सुबह शाम आधा आधा चम्मच पाउडर बना के शहद के साथ लेना शुरू करिए। अगर आपकी इम्यूनिटी डाउन है, अगर आप शहद नहीं ले सकते हैं तो नॉर्मल पानी के साथ भी आप ले सकते हैं। थोड़ी थोड़ी मात्रा में लेना शुरू करिए और उसकी क्वांटिटी आधी चम्मच तक ले जाइए। बच्चों को बहुत ज़रूरी है क्योंकि इम्यूनिटी में लो होने पर उनको टॉन्सिल हो जाते हैं, नज़ला जुकाम रहता है। आजकल तो खाओ गरम गरम चीज़ें। तो दोस्तों और जानकारियाँ तो मैं लेकर आऊँगा ही, पर आप लोगों से रिक्वेस्ट है ये जानकारी और लोगों तक शेयर कर दीजिएगा ताकि उनका भी कहीं पर भला हो। बाकी आप कमेंट में ज़रूर मुझे चाहिए कि आप लोग लिखें ओम सूर्य नारायण नमः या फिर ओम सूर्य देवाय नमः, ओम सूर्याय नमः या ओम जय माता दी भी लिख सकते हैं। इस तरह से अपना प्यार थोड़ा सा एक्सचेंज करिए। बाकी आप लोगों से कनेक्टेड रहने में मुझे भी मज़ा आता है, आप लोग भी मज़ा लीजिए और आनंद उठाइए, अपने जीवन को आनंदित करिए, इन उपायों के साथ जीवन अच्छा बनाइए। बाकी मिलते हैं नई जानकारी के साथ नई वीडियो में, तब तक के लिए आगे दीजिए। नमस्कार।